दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग हैं जो इस फोन का चार्जिंग टेस्ट मांग रहे थे रियल मीटू का तो आज जो है हमारी बैटरी फुली डिस्चार्ज हो गई है अब देखते हैं इसको चार्ज होने में कितना टाइम लगता है अभी टाइम आड़ बिसकर 28 मिनिट ह हो रहा है तो हम जो है चार्जर को ओन कर देते हैं देखिए हमारी चार्जिंग भी सुरू हो गई है और अब जो है एक परसन भी दिखा रहा है अब हम फोन को ओन कर लेते हैं ओन करके चार्ज करने से ज्यादा बेटर होगा तब हमको पता चलेगा कि इस फोन को चार्ज होन में actually में कितना time लगता है तो चलिए हमारा phone on हो गया है अभी time देखिए 20 बज़कर 30 minute यानि 8 बज़कर 30 minute होड़ा है अभी charge percentage देखिए 1% है तो दोस्तो time अभी 9 बज़ गया है और अभी अगर आप charging percentage देखें तो 26% जो है charge हुई है लगब 32 minute हो गया हमको phone में charge को दिये हुए अब थोड़ी दिर बाद और चेक करते हैं दोस्तों अभी time देखिए 9 बज़कर 37 minute हुआ है time यानि लगबग 1 गंटा 8 minute हो चुगा है हमारा phone को charge में दिये हुए अभी 54% charge हुआ है और time लगबग हुआ 68 minute phone को charge में दिये हुए अब थोड़ी दिर बाद और चेक करते हैं तो अब जो है देखिए दोस्तों 10 बज़कर 6 minute time हो गया है लगबग 98 minute जो है हो गया है phone को charge में दिये हुए और charging जो है 76% हुई है अभी तक तो अब जो है हम थोड़ी दिर बाद और चेक करते हैं दोस्तों लगबग 2 गंटा हो गया है अब charge देखिए 90% हो गया है हम 8 बज़कर 28 minute में लगाये थे phone को charge में और अब जो है सिर्फ 10% बाकी है देखते हैं इस 10% को होने में कितना time लगता है तो दोस्तों finally हमारा phone charge हो गया है और आखरी 10% charge बहुत ही slow हो गया था लगबग 54 minute हम लोग को charge करने में लग गया आखरी 10% और बहुत ही ज़्यादा slow हुआ आखरी 10% अब जो है आपको बताना चाहता हूँ एक बाद जब मैं phone को charge में लगाया था तो लगबग जब तक 90% charge ह हुआ था उस बीच में जो है phone जो है थोड़ा ही थोड़ा था और charger भी जो है थोड़ा ही थोड़ा था अगर आपके सांद भी ऐसा होता है तो यह सभी phone के सांद लगब भोड़ा है तो आपको टैंसा लेनी की जरूरत नहीं है यह आपके सांद सिर्फ अके लिए नहीं हो र हुआ सिर्फ